हेलो नमस्कार बच्चों, आप सबका स्वागत है आपका प्यारा channel AtoZ study point पर। आज हम कौन सा क्लास लेके आए हैं, देख रहे हैं ऐकिक नियम, Unitary Method का हम आज हम क्लास कर रहे हैं। तो ये मेरा Unitary Method ऐकिक नियम का ये दूसरा क्लास है। अगर फर्स्ट क्लास को आप नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में जाके वहाँ से देख सकते हैं, या तो डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दिए हैं, यहाँ से भी आ सकते हैं और देखें, इसको समझें। ये बहुत ही अच्छी टॉपिक है। ये हमारे दैनिक जीवन में किस तरह हम इस हिसाब को हम यूज करते हैं। तो मान लिया जाए कि 10 किलो नमक का दाम 5 रुपया है या 10 किलो नमक का दाम 100 रुपया है, तो 2 किलो का दाम बतावे तो कैसे बनाएंगे, तो ये हमारा ऐकिक नियम से ही बनेगा। मान लिया जाए कि 1 रुपया किलो आलू है, 1 रुपया किलो आलू कहीं मिलता है? ये तो बुड़बक जैसा हिसाब हुआ ना कि 10 रुपया किलो आलू है, 10 रुपया किलो आलू है तो 5 किलो आलू लेंगे तो कितना दाम होगा, ये तो हम निकाल नहीं पाएंगे ना। लेकिन बच्चों ध्यान रहे, इस चीज़ को हमें समझना चाहिए कि ये प्रत्येक दिन आप लोग हटिया बाज़ार जाते हैं तो हटिया बाज़ार से कोई खरीद बिक्री करके आते हैं, तो उसमें से हमें जानकारी नहीं हो पाता है कि 2 किलो आलू का दाम 20 रुपया हुआ तो आधा किलो आलू का दाम बताइए, ये तो बता नहीं पाते हैं। आज उसी का क्लास करते हैं और उसी को सीखेंगे किस तरह से बनाएंगे। आइए क्लास को शुरू करते हैं। आप देख रहे हैं आपका क्या सा हिसाब है। देखिए 3 किलो नमक का दाम 30 रुपया है तो 2 किलो का दाम बतावें। आपका क्या कह रहा है कि 3 किलो नमक का दाम कितना है, 30 रुपया है, तो 2 किलो का दाम बताइए। तो क्या लिखेंगे, चूँकि क्या लिखेंगे, 3 किलो नमक का दाम, नमक का दाम कितना है आपका, 30 रुपया है। ठीक है, तो हमको 1 किलो पहले निकालना होगा। ऐकिक नियम का यही नियम है कि यदि 3 किलो नमक का दाम इतना रुपया है या 10 किलो नमक का दाम कितना रुपया हो, तो 1 किलो को पहले हम फाइंड आउट करेंगे, उसके बाद 4 किलो, 2 किलो, 3 किलो जो भी हो उसको निकालते हैं। आइए उसको देखते हैं कैसे निकालेंगे। तो यानी क्या निकालना है, 1 किलो नमक का दाम कितना होगा, यहाँ 30 है ना, यहाँ 30 लिख दीजिए और यहाँ 3 है, यहाँ 3 लिख दीजिए। अब क्या करेंगे, इससे इसको भाग दे दीजिए। तो भाग देंगे तो कैसे भाग देते हैं, यहाँ देखिए, यहाँ भाग देते हैं 3 से कितना होता है, 3 एक 3, ये खत्म हो गया, यहाँ 0 उतर गया, उसके बाद 3 से 0 कटाएंगे तो 0 होगा। कितना आ गया आपका, 10 रुपया हुआ। यानी 1 किलो नमक का दाम 10 रुपया हो गया। इस बात को हमको मालूम हो गया। आइए उसके बाद देखते हैं कैसे निकालेंगे आप। कहता है 2 किलो का दाम बताइए, तो क्या लिखेंगे, इसलिए क्या लिखेंगे, 2 किलो का दाम कितना होगा, एक किलो का दाम कितना है? दस रुपया। तो ये दो किलो है ना, तो दो गुना दस लिख दीजिए, कितना हो जाएगा? दस दूनी बीस रुपया। इस तरह से इसको निकालते हैं। लेकिन आपको परीक्षा में इतनी लंबी विधि से बनाएंगे तो काफ़ी समय लग जाएगा ना, इसलिए लंबी विधि में नहीं आना है। आइए एक एक हिसाब को देखते हैं, मिली जुली हिसाब को देखते हैं, जो कि आप नवोदय की तैयारी करेंगे या आप SSC की तैयारी कर रहे हैं या किसी भी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं तो आपका ये क्वेश्चन अधिकतर दिया जाता है। आइए ट्रिक के माध्यम से किस तरह बनाएंगे उसी को हम बताने के लिए आ रहे हैं और आप मेरे साथ बने रहिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ऑन कर लें। चलिए क्लास को शुरू करते हैं ट्रिक के माध्यम से। देख रहे बच्चों, आपका क्वेश्चन क्या है कि पंद्रह मजदूर किसी काम को छः दिनों में पूरा करते हैं, चाहे आपका कोई वस्तु से हो या आदमी से हो, लेकिन परीक्षा में अधिकतर ये मजदूर किसी काम को जो हिसाब होता है ना, काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है और यही क्वेश्चन दे दिया जाता है, ठीक है ना। तो चले देखते हैं कि पंद्रह मजदूर किसी काम को छः दिनों में पूरा करते हैं तो अठारह मजदूर उस काम को कितने दिनों में पूरा करेंगे। तो आपका ऑप्शन दिख रहा है, पाँच दिनों में करेगा या सात दिनों में करेगा या तीन आठ दिनों में करेगा या दस दिनों में करेगा। तो ये आपका ऑप्शन है। ये चार ऑप्शन जो दिया हुआ है तो एक ऑप्शन ही सही होता है। आपको परीक्षा में इसी तरह से दिया रहेगा और आपको चुनना होगा कि कौन सा ऑप्शन मेरा सही है। आप बनाएंगे तब तो ना। तो चलिए बहुत ही सरल ट्रिक हम बता रहे हैं आपको कि किस तरह से इसको बनाया जाता है। चलिए देखते हैं क्या लिखा है कि पंद्रह मजदूर किसी काम को छः दिनों में पूरा करते हैं। तो समझिए बात को, यहाँ पहला सेंटेंस क्या है, पंद्रह मजदूर किसी काम को छः दिनों में पूरा करते हैं। तो क्या लिखेंगे, यहाँ लिखिए पंद्रह मजदूर किसी काम को कितने दिनों में पूरा करते हैं, छः दिनों में। ये लिख दिए। इस तरह लिखिए पंद्रह मजदूर किसी काम को छः दिनों में, तो पंद्रह गुना छः लिख दीजिएगा। उसके बाद देखते हैं दूसरा सेंटेंस में अठारह मजदूर उस काम को कितने दिनों में करेगा, तो यहाँ अठारह लिख दीजिए। इस तरह से सीखना मैं बहुत ही सरल ढंग से आपको बता रहा हूँ, ये कोई नियम नहीं है, लेकिन आपको हम सरल नियम बता रहे हैं कि परीक्षा में आपका समय की बचत होगी। और परीक्षा कौन किस चीज़ का होता है, समय को बचाते हुए क्वेश्चन का सवाल का जवाब देना पड़ता है। अगर आप कम समय में अधिक क्वेश्चन का जवाब दिए और सही दिए तो वही परीक्षा में क्वालिफाई करता है। तो ये हम ट्रिक के माध्यम से आपको सिखा रहे हैं और ट्रिक के माध्यम से आपको सीख जाएंगे, ये बहुत ही अच्छा है। चलिए देखेंगे क्या लिखेंगे, पंद्रह मजदूर किसी काम को कब करता है, छः दिनों में। तो लिखिए पंद्रह गुना छः लिखेंगे और अठारह मजदूर का रहा है तो अठारह नीचे लिख दीजिए। अब देखिए ऊपर नीचे ऐसे हमें कटाना चाहिए, इस तरह कटता है। क्या करेंगे, छः तिया अठारह कट जाएगा, उसका तीन पचे पंद्रह कटेगा। तो यहाँ देखिए आपका ये पाँच जो आ गया, ये पाँच दिन में ये काम किया है, कितना आ गया, पाँच दिनों में। तो यहाँ देखिए ऑप्शन मेरा पाँच दिनों में कहाँ पर है, ये आपका ऑप्शन है। तो ये ऑप्शन आपका सही हो गया, यही इसका आंसर हो गया। इस तरह से बच्चों बनाएंगे, ये बहुत ही अच्छा और सरल है। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की प्रैक्टिस करते हैं।
देखते हैं बच्चों, आपका क्वेश्चन बहुत ही अच्छा लाजवाब क्वेश्चन है। अब देखें और आप भी प्रैक्टिस करें, video को पॉज कीजिए, रोकिए और अब बनाइए कि देखें कि हम बना पाते हैं कि नहीं। आइए देखते हैं। 240 लोगों के लिए 10 दिनों का भोजन है। क्या कहता है? 240 लोगों के लिए 10 दिन का भोजन है। 240 आदमी है, वो 10 दिन तक भोजन को खाता है, ठीक है। तो उसे 15 दिनों में खाने के लिए कितने आदमी चाहिए? कहता है कि 240 लोग हैं और वो कब तक खाता है? 10 दिन तक खाता है, ठीक है ना। अब वो कहता है कि 15 दिन तक यदि वो खाएगा तो कितने आदमी की आवश्यकता होगी, इस चीज़ को बताया जा रहा है। तो हमको मालूम थोड़ी है, लेकिन बनाएंगे, बनाएंगे उसके बाद में कहेंगे। आइए इसको देखते हैं कैसे इसको बनाएंगे। चलिए देखते हैं कैसे लिखेंगे। लिख दीजिए ऊपर में 240 लोगों के लिए 10 दिनों का भोजन है। यहाँ से यहाँ तक मैं आपको क्या कह रहा है, देखिए बात को समझिए। यहाँ से यहाँ तक में पहला स्टेप लिखना, क्या लिखना है लिखिए। 240 गुना 10 है तो यहाँ 10 लिख दीजिए और बटे दे दीजिए। अब क्या देखिए इस स्टेप में क्या कह रहा है, यहाँ पर 15 कह रहा है ना, तो यहाँ लिख दीजिए आप 15। बस यहीं तक लिखना है, आपका हिसाब सॉल्यूशन एकदम ऑलरेडी कंप्लीट हो जाएगा। आइए इसको देखते हैं कैसे कटाएंगे। देखिए इसको पाँच दूनी दस हो गया, पाँच तिया पंद्रह हो गया, पाँच दूनी दस, पाँच तिया पंद्रह ये कट गया और तीन आठे चौबीस को कटा दीजिए तो क्या हो जाएगा आपका। अब ये दोनों अंक को गुना कीजिए, अस्सी और दो को गुना कीजिए, कितना होगा, एक सौ साठ होगा। तो देखिए आपका ऑप्शन कहाँ है, एक सौ साठ कहीं है, यहाँ देखिए आपका ऑप्शन एक सौ साठ है। तो बताइए कि पंद्रह दिनों में खाने के लिए कितने आदमी की आवश्यकता होगी, एक सौ साठ आदमी की आवश्यकता होगी। यही क्वेश्चन में कहा जा रहा था। क्या आपको अच्छी तरह समझ में नहीं आया? देखिए इसमें दो स्टेप को फॉलो करना पड़ता है। दो सौ चालीस लोगों के लिए दस दिनों का भोजन है, क्या लिखेंगे, दो सौ चालीस गुना दस लिखेंगे। उसके बाद उसे पंद्रह दिनों में खाने के लिए कितने आदमी की आवश्यकता होगी, तो पंद्रह नीचे लिखिए और जहाँ जहाँ कटे उसको कटा दीजिए, आपका आंसर करेक्ट आ जाएगा। आप एकदम दस सेकंड में नहीं पंद्रह सेकंड में आप बना सकते हैं इसको। प्रैक्टिस करेंगे तो बहुत ही अच्छी ढंग से आप बना सकते हैं। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देख रहे हैं बच्चों, आपका क्वेश्चन क्या है कि पंद्रह व्यक्ति किसी काम को सोलह दिनों में पूरा करते हैं, तो चौबीस व्यक्ति उसी काम को कितने दिनों में पूरा करेंगे? ये आपका क्वेश्चन है। तो इस क्वेश्चन को कैसे बनाएंगे, आप प्रैक्टिस भी कीजिए और कमेंट में जल्दी से बताएंगे कि आपका आंसर कितना आता है। आप देखेंगे, देखते ही बना देंगे। क्या स्टेप हम फॉलो करेंगे, पंद्रह व्यक्ति किसी काम को सोलह दिनों में पूरा करता है। यहाँ से लेके आपका एक स्टेप हो गया यहाँ से यहाँ तक। तो आप क्या देख रहे हैं यहाँ पर, यहाँ देखिए आपका पंद्रह है तो यहाँ पंद्रह लिखेंगे। क्या लिखेंगे यहाँ पर, पंद्रह लिखेंगे। यहाँ लिख दीजिए पंद्रह लिखिए, गुना क्या है यहाँ पर सोलह है, यहाँ सोलह लिख दीजिए इस तरह से। अब दूसरा स्टेप में क्या है, तो चौबीस व्यक्ति कह रहा है ना, तो यहाँ बटे दे दीजिए ना यार, यहाँ चौबीस लिख दीजिए। आप कटा दीजिए, कहाँ से कटेगा इसको जल्दी से कटाइए। देखिए इसको क्या कटाएंगे, पाँच तिया पंद्रह हो गया, आठ तिया चौबीस हो गया, कटा दीजिए, पाँच तिया पंद्रह हुआ, आठ तिया चौबीस कटा, आठ दूनी सोलह कटा आपका। अब गुना कर दीजिए ना, अब नहीं कटेगा, तो पाँच दूनी कितना हो गया, दस हो गया। अब देखिए दस दिन कहीं पर है, ये देखिए आपका दस दिन यहाँ पर है, तो यही आपका आंसर होगा। क्या आप नहीं समझे? आइए पुनः इसको देख लेते हैं अच्छी तरह से, बात को समझिए, जब आप समझेंगे तभी तो आप बना पाएंगे ना। आइए उसको अच्छी तरह से समझते हैं। समझिए बच्चों, समझना है, सीखना है। जब आप सीखेंगे समझेंगे तभी तो परीक्षा में क्वालिफाई करेंगे ना। आइए इसको देखते हैं कैसे बनाएंगे। पहला स्टेप देखिए कि पंद्रह व्यक्ति किसी काम को सोलह दिनों में पूरा करते हैं। यहाँ से यहाँ तक इसको रख दीजिए, क्या लिखेंगे, पंद्रह गुना सोलह। उसके बाद दूसरा सेंटेंस में आइए, दूसरा वाक्य में आइए, तो चौबीस व्यक्ति उस काम को कितने दिनों में पूरा करते हैं। इसमें दो सेंटेंस है, यहाँ है हो गया एक सेंटेंस और यहाँ से हो गया आपका दूसरा सेंटेंस। तो लिखेंगे दूसरा सेंटेंस को नीचे लिख दीजिए, ऐसा लिखेंगे। अब क्या करेंगे इसको देखिए, पाँच या पंद्रह इसको कटा दीजिए, पाँच तिया कितना हो गया, पाँच तिया पंद्रह आपका हो जाएगा। उसके बाद आठ तिया कितना हो गया, आठ तिया चौबीस हो गया। अब यहाँ से इसको कटाएंगे, आठ दूनी सोलह हो गया, पाँच और दो को गुना करेंगे दस होगा, तो यही आपका आंसर हो गया। ऑप्शन नंबर एक करेक्ट है। उम्मीद है आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देख रहे हैं बच्चों, आपका स्क्रीन पर क्वेश्चन आ चुका है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, देखें सीखें। आपको बहुत ही बेसिक ढंग से बता रहे हैं, ये कोई नियम नहीं है, लेकिन हम आपको ऐसा नियम लेके आए कि आप सीखें और जल्दी से आप बना लेंगे। आपको पंद्रह सेकंड में ये हिसाब आपको बनाना है, बात को समझिएगा। और अधिक प्रैक्टिस करेंगे तो आप देखेंगे और गुना भाग करेंगे और आपका बन जाएगा हिसाब, है ना। आइए इसको देखते हैं क्या है कि दस मनुष्य किसी काम को चार दिनों में कर सकते हैं। पहला स्टेप देखिए, यहाँ पर पहला स्टेप हो गया, बात को समझिएगा। दस मनुष्य किसी काम को चार दिनों में कर सकते हैं, ये पहला स्टेप हो गया, इस चीज़ को आप याद रखिए, ये फर्स्ट स्टेप हो गया, इसको ऐसे राउंड कर दीजिए। उसके बाद क्या कहता है, तो उसी काम को पाँच दिनों में समाप्त करने के लिए कितने मनुष्यों की आवश्यकता होगी, तो ये आपका क्या हो गया, ये सेकेंड लाइन हो गया। इस बात को समझिए। तो यहाँ दो ही तो कहानी करना है ना, दस मनुष्य किसी काम को चार दिनों में करते हैं, तो लिखिए वही मेथड से, दस गुना चार यहाँ लिख दीजिए और बटे यहाँ दे दीजिए। उसी काम को पाँच दिनों में, पाँच दिनों में कह रहा है ना, तो यहाँ पाँच लिख दीजिए। अब क्या करेंगे इसको देखिए, पाँच दूनी दस हो गया, पाँच दूनी दस कट गया ये। अब दो और चार को गुना कर दीजिए, कितना हो गया, आठ हो गया। तो यही हो गया ना, कितने मनुष्य की आवश्यकता होगी, तो आपको आठ आदमी, आठ मनुष्य की आवश्यकता होगी। आंसर नंबर दो आपका सही हो गया, आठ आदमी। ऐसे ही बनाइए ना, क्या समझ में नहीं आया? याद रखिएगा फर्स्ट स्टेप को ऊपर में लिखिएगा गुना के माध्यम से, जैसे हम गुना लिखे, और सेकंड से आप भाग दे दीजिएगा, कटा दीजिएगा, जहां जो आवे वही आपका आंसर हो जाएगा। इससे इजी और सरल कहीं भी किसी भी जगह आपको सीखने को नहीं मिलेगा। आइए इसको और अधिक ढंग से प्रैक्टिस करते हैं। आप भी प्रैक्टिस कीजिए और आप नवोदय की तैयारी कर रहे हैं ना, तो आपको घबराइएगा नहीं। आप SSC की तैयारी कर रहे हैं तो घबराइएगा नहीं, ये हर एक परीक्षा में ऐसा ही क्वेश्चन पूछा जाता है। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देख रहे बच्चों, आपका बहुत ही क्वेश्चन लाजवाब क्वेश्चन आ चुका है। कौन सा क्वेश्चन है? एक किले में छियानवे आदमियों के लिए चालीस दिनों की रसद है, बताएं कि साठ आदमी उसे कितने दिनों तक खाएंगे। क्या कह रहा है कि एक किला में छियानवे आदमी है और छियानवे आदमी चालीस दिनों तक वो खाना खाता है, यही कह रहा है इसमें से, ठीक है ना। छियानवे आदमी चालीस दिनों तक खाना को खाता है, तो बताइए कि साठ आदमी उसे कितने दिनों तक खाएंगे, यही क्वेश्चन कह रहा है। तो क्या बनाएंगे, उसी नियम को फॉलो कीजिए ना। आपका सेंटेंस क्या होगा, यहाँ से यहाँ आपका एक सेंटेंस आ गया, इसको पकड़ लीजिए अच्छी तरह से, इसको भागने नहीं दीजिएगा। क्या लिखेंगे, छियानवे गुना चालीस लिख दीजिए, छियानवे गुना चालीस लिख दीजिए और बटे दे दीजिए यहाँ पर। अब दूसरा स्टेप में यहाँ साठ है ना, तो साठ को नीचे लिख दीजिए ना। अब क्या करेंगे, ये जीरो को ये जीरो काट दीजिए। अब चार और छः है, क्या करेंगे, दो दूनी चार, दो तिया छः हो जाएगा। अब क्या करेंगे, यहाँ से इसको कटा दीजिए, तीन तिया नौ हो गया, तीन दूनी छः हो गया, बत्तीस आ गया यहाँ। अब बत्तीस और दो को गुना कर दीजिए, क्या करेंगे, बत्तीस दो गुना करेंगे कितना हो जाएगा आपका, चौंसठ आ जाएगा। तो कितने दिनों तक खाएंगे, चौंसठ दिनों तक खाएंगे। आप देखिए चौंसठ दिन कहाँ है, ये आपका ऑप्शन है, तो यही आपका आंसर हो गया। इस तरह से बनाएंगे। देखिए कितना ही सरल है, आपका दस सेकेंड मात्र है कि जितने देर आप काम ही करेंगे, आप जितना देर सॉल्व करेंगे उतने दिन में आपको ये बन जाएगा। यानी प्रतियोगिता परीक्षा में एक मिनट का समय दिया जाता है एक क्वेश्चन बनाने के लिए, लेकिन अगर आप एक मिनट का समय लेते हैं, हो सकता है आपको कंफ्यूज हो, तो जितना कम में बनाएंगे तो उतना ही अच्छा होगा ना। तो देखिए हिसाब इतनी लंबी चौड़ी है, लेकिन आपको तीस सेकेंड में ये हिसाब कंप्लीट हो गया। तो इसी तरह से जब हम बनाते हैं हिसाब को तो मेरा समय भी बचता है और आप जल्दी से परीक्षा में क्वालिफाई हो जाएंगे। तो मेरा एक ही उद्देश्य है कि आप हमारे चैनल से जुड़े और इसे अच्छी तरह से पढ़ें, अच्छी तरह से देखें, जितनी बार चाहे इस video को देखें। मैथमेटिक्स के जितने भी video है उसको एक बार नहीं दस बार देखिए। जब तक आप समझेंगे ही नहीं तो फिर सब्सक्राइब करने से क्या फ़ायदा है। इसलिए अगर आप हमारे चैनल से जुड़े हैं, अगर आप नहीं भी जुड़े हैं तो अभी तुरंत सब्सक्राइब कर लें और पढ़ाई को जारी रखें। देखिए कितने ही इंटरेस्टिंग ढंग से आपको बता रहे हैं कि किस तरह से सॉल्व किया जाएगा। ये टेक्निक है, आप पढ़ें, आपको हम आगे की ओर ले चलेंगे। आपको समझने में कहीं भी कुछ कठिनाई हो तो कमेंट अवश्य करेंगे कि आपको कहाँ डाउट हुआ, किस तरह से आपको समझने में कठिनाई है। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
आप देख रहे बच्चों, आपका क्वेश्चन स्क्रीन पर आ चुका है। बहुत ही लाजवाब क्वेश्चन है। देखें कैसे है कि 28 मजदूर किसी दीवार को 25 दिनों में बना सकते हैं, तो उसी दीवार को 35 मजदूर कितने दिनों में बना पाएंगे। बात को समझिए, क्या कह रहा है कि 28 मजदूर है, ये 28 मजदूर है और 28 मजदूर किसी काम को कितने दिनों में बनाता है, 25 दिनों में बनाता है। तो वो कहता है कि 35 मजदूर अगर रहे तो ये दीवार को कितने दिनों में बनाएगा। यही आपका क्वेश्चन को कहा जा रहा है। ये क्वेश्चन में कहा जा रहा है। तो इस क्वेश्चन को हम कैसे फाइंड आउट करेंगे? आपके पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन को देखिए। फर्स्ट ऑप्शन है 10, दूसरा है 12, तीसरा है 14 और चौथा है 20। ये जवाहर नवोदय विद्यालय 1999 में ये क्वेश्चन को पूछा गया है और ये क्वेश्चन बार बार रिपीट हो रहा है क्योंकि ये क्वेश्चन में कुछ रस है और उस रस को हमें समझना है कि कैसे बनाएंगे। जिस तरह बताए उसी तरह से बनाइए और ये ऐसा यदि क्वेश्चन आ गया तो आप बना लेंगे। आइए क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। 28 मजदूर किसी दीवार को 25 दिनों में बना सकते हैं। यहाँ से यहाँ तक देखिए आपका फर्स्ट स्टेप, ऐसा देख के बना दीजिए तो ठीक है ना। 28 मजदूर किसी दीवार को 25 दिनों में बना सकते हैं, तो क्या लिखेंगे, 28 गुना 25 लिख लीजिए और बटे लिखिए। अब दूसरा सेंटेंस में क्या आ रहा, तो उसी दीवार को 35 मजदूर कितने दिनों में बना पाएंगे। यही कह रहा है ना कि 35 मजदूर अगर लगाएंगे तो वो कितने दिनों में खत्म करेगा ना, समाप्त करना है तो यहाँ लिख दीजिए 35, है ना। अब इसको क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। पच्चीस पच्चीस हो गया, कट गया, पाँच सत्ते पैंतीस हो गया, सात चौके अट्ठाईस कटा दीजिए और अब ये दोनों को गुना कर दीजिए। तो गुना करेंगे तो कितना होगा, पाँच चौक बीस होगा, तो ये आपका बीस हो गया। अब देखिए यहाँ बीस कहाँ है ऑप्शन, ये बीस दिनों में ये समाप्त कर देगा। यही आपका आंसर हो गया। इस तरह से आप बनाएंगे तो ये बहुत ही अच्छी तरह से आपका एक्सपीरियंस भी बढ़ेगा और मैथमेटिक्स आपका कमज़ोर भी है तो वो आपका स्ट्रांग हो जाएगा। तो उम्मीद है आपको आज का क्लास काफ़ी अच्छा लगा होगा। अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो अभी सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को ऑन कर लें और पढ़ाई को जारी रखिए। आइए देखते हैं कुछ होमवर्क के रूप में क्वेश्चन देते हैं, उसे आप घर में प्रैक्टिस करेंगे। देखते हैं क्वेश्चन को। देख रहे बच्चों, आपका क्वेश्चन क्या है कि यदि 12 आदमी किसी काम को 5 दिनों में पूरा कर सकते हैं तो 10 आदमी उसी काम को कितने दिनों में पूरा करेंगे। ये फर्स्ट क्वेश्चन है। सेकंड क्वेश्चन क्या है, यदि 15 आदमी किसी काम को 8 दिनों में पूरा करते हैं तो 6 दिनों में उस काम को पूरा करने के लिए कितने आदमी चाहिए। ये आप होमवर्क के रूप में आपको दिए कि आज का क्लास आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा या नहीं समझ में आए, तो ये दोनों क्वेश्चन को आप बनाइए और कमेंट में इसका रिप्लाई देंगे कि हमें अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। इसलिए आपको कमेंट में दो क्वेश्चन दिए। अगर आपको इसी तरह से और टॉपिक चाहिए और क्लास चाहिए तो हमें कमेंट में आप रिप्लाई करेंगे तो हम उसे पुनः आपकी सेवा में नेक्स्ट video अपलोड करेंगे। अगर आप मेरे साथ प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो कमेंट अवश्य करेंगे और मेरे चैनल में आएँ, पढ़ें, सफल होएं, यही मेरी कामना है। Thank you for watching my video. अगर आप ज्ञान सेतु सुगम कार्यपुस्तिका आपका अधूरा रह गया है तो आप कौन सा पेज नंबर चाहिए, आप हमें पेज नंबर लिखकर अवश्य बताएंगे कि कौन सा पेज आपका अधूरा पड़ा हुआ है, या आपका गणित हो या इंग्लिश हो या हिंदी हो। अगर आप कोई भी चीज़ अधूरा है तो आप पहले प्लेलिस्ट में जाइए, प्लेलिस्ट में देखिए, आपको अगर कुछ दिक्कत हो तो कमेंट अवश्य करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट video में। Thank you for watching my video.